दोस्तों हमने यह इमजन से लियाए यह स्रीकेम का वायलेस CC भी है तो चलिए देखते हैं इसको उन बॉक्स इंदर के क्या क्या आता है इसके इसके अंदर क्या हुआ यहांब कोसी टीवी यह लोख रहा है और देमेगना होज़े कुरियर के लिए यह इसका बोक्स है श्रीकन इसका जो सोफ्ट्वेर आता है वो एंक्लूडेड होता है और इसे हम मोबाइल और PC दौना में देख सकते हैं motion detection का इसमें sensor आता है P2P मतलग Plug in Play और Direct Home इसके सर्वर से अपने mobile पर देख सकते हैं internet से connect करकर और internet connect करने के लिए इसमें QR code आता है push-chain connect कर सकते है इसमें night vision के लिए आयर्स लेडी भी आती है, इंप्लोडेड, लक्से नहीं लगवाना परता है हमको, तो इसे हम कैसे नेट्टोर्क के साथ, कनेक करकर देख सकते हैं, यह स्वीच है, और राउटर है, हम इसे राउटर के साथ, लेन केबल या वाइफाई, बनला वो वायलेस से कनेक कर सकते हैं, और इंटरनेट से कनेक होने के बाएद, हम अपने लेप्टॉप, बेक्स्टॉप और मॉबल किसी भी डिवेस में देख सकते हैं, इसके अलग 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 टर करके, बहुत ही सारे कैमेरा आते हैं, अलग सबसे बहले IP कैमेरा यह डॉम कैमेरा है, जो हम घर में और सिलिंग क किसी भी जगे पर हम लगा सकते हैं, और यह दू में वो IP कैमेरा बुलेट है, जो हम घर के बार बुलेट कैमेरा लगा सकते हैं, वो वाटर पर आता है, और PPZ मतलब 36 डिग्रे में हम इसको गुमा सकते हैं, तो यह दू कैमेरा यह एंडोर के लिए हैं, जिसे हम मोबाइल ग आता है, जिसे ONWIF कहते है, ONWIF क्या काम हाता है, मैं आपको बताता हूँ, ONWIF से हम डाइरेक्ट ही कनेक कर सकते हैं, अपने NVR को, और अपने NVR के थ्रू जो भी वीडियो रेकोडिंग है, वो हम रेकोड कर सकते हैं, और आपके पास NVR नहीं है, तो आप इसके सर्वर्स के थ यह अपने यल्स है, और यह इसका पावर का अप लगन है, यह इसे इंटरनेट के नेक करने के लिए यह हमारा EtherNOR के बल है, यह स्टेंड है, इसके स्क्रू है, मौंटन स्टेंड है, यह हम दिवार पर यह दो स्क्रू लगागा अगा सकते हैं, मैंने यह केमेरा दूसरा हुआ है पेल्य केमरा मैं अपने पकेइंग च्तरफ में लगा है जो तर्फ दस अब महीना यह रग़ै धारिवी यह यह भष्रेंगा यह आ पार ऑसको मैं मन आका सप्किविवाशीर में कर दोअना वना कर दॉ दूसरे मंगर है इसे यहां यह केमर के नीचे लगा सकते है यहां केमरा बोथी पोपाया लागिन काम बोथी बड़ा है इसका इसका आयर का संसर है मतलब रात को भी देख सकते हैं इसका स्पिकर है मतलब आम मबल के दुआरा और पिसी के दुआरा माइक के तुरू कुछ भी बोले तो इसमें सुनाई देता है और इसमें एक बहुत ही बड़ी अलरम की शिस्टम है अपना मबल पर क्लिक करते ही अलरम बजने लगेगा और इस का यह माइक है जिसके जरी हम सुन सकते हैं अपने को भी जगा है मतलब वो फॉन पर और डेक्स्टॉप पर और लेप्टप पर इस पर मेमरी काड है मेमरी काड को प्लग इन करते ही यह अपना डेकोडिंग शुरू कर देता है DC5 वोल्ट ही हमारा प्लग इन का है इधर हम प आप पावर यूस होता है इसमें यह इतनक का केबल है अगर आपके पास यह छोटी दूरू पर लगना है तो यह केबल है नहीं तो दूसरा केबल आप लंब भी लगा सकते हैं और केबल नहीं लगना है तो यह इसका इंटेना है जो 150 MBPS मतलब वो थोड़ा बहती नजिक में चलता है मतलब आपके घर में लगान है तो दूसरे देश्रे माल चल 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 एगा ज्यादा दूर नहीं से लगा मैंने अपी लगा रखा है मैं इसका वह लगा हुआ है उसका वीडियो में आपको बाद में दिखा हूंगा यह पेल अंबुक्सिंग गाव डियों लगा हुआ है इसलिए माने सोचार है पेल आपको लिए अंबुक्सिंग गाव वीडियो दिखा हूं यह इसका डिफॉल्ट आई रपास्वड ए है तिकन यह id और password डालेंगे यह QR code और डालेंगे दो मेरा वो डायरेक्ट से इकल जाएगे केमरा और यह reset का switch इसके नगरें दबाते ही यह आपका wifi search कर लेगा वो एप्लिकेशन स्टीकेम का आपके font पर इंस्टूल करकर इसका डायरेक्ट ही आप एड कर सकते ही यह camera और देख सकते हैं लेगिन सबसे बेल आपको क्या करना है यह id है वो डालकर यह password डालकर आपका password चेंज कर लेना है ताकि वह आपका camera कोलना सकते हैं नहीं तो वह कोल कर आपके मेरा देख सकेगा और इसका वीडियो रेकोर्डिंग भी नहीं कल सकेगा और इसके साथ ही आपको दिखा ही देता हूं कि इसमें लगिन के से होता है और इसके साथ ही में आपको इसका अन्बॉक्सिंग और वीडियो भी दे जेता हूं Memory guard का भी यह memory guard का भी लोगे रहे है यह sun disk का अल्ट्रा गार्ड लेना है अपको 32 gb इसकी speed 80 mbps मतलब 80 mbps अन्युम्म इसका रेकोर्डिंग महीने दिम तक हो सकता है क्योंकि इसमें date file, date dot date मतलब dot extension जो है उसका date है DAT उसमें save होता है इसलिए कोई भी दिक कर भीना हम महीनो दिन एक महीना save कर सकते है recording और इसमें rewrite का भी option आता है camera remember जिसके लिए आपको rewrite option select करना रहता है और यह हमारा 32 GB कार्ड है तो चलिए इसको लगाते है यह संडिस्क का लेने के बिच्छे एक ही कारने इसका 10 सल का warranty आता है दस सल तक में इस कार्ड में कुछ भी हो तो संडिस्क में टांजिस्फरी इंसुरंस है मतलब वो घर पर आकर आपका कार्ड बदल के देगा और मैंने एक दो बार खराब हो गया तो ट्राइभी किया था वो लग घर पर आते है और अपना यह कार्ड ले लेते खराब हुआ और दूसरा गाड हमको दे देते है यह हमारा 32GB का काड है इसको हम प्लग इन करते है यह हमारा गाड प्लग इन हो गया है अभी इसमें रेकुडिंग शुरू हो जाएगा अभी हमको इसको शिर्प पावर ही देना है तो चलिए हम सुरू करते है अगर इसमें कैसे होता है यह बाद में सुरू यह इसे थोड़ा वेड़ेट शूता है नहीं लगाटा है लोगी नहीं यह कड़ वह जाएगा यह इसका बहले साई डीफॉल्ट शिस्टम है चारव पर यह पर गुंगता है यह राइबरेट होता कि अछुसक भी सना कसी लग एक अपर लगाटन तो जढ एलिए लगा मुथते अजगा एक लगासम दूट इसको बाटन एक अपर ते झाल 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 जो बेकप पे हो ले सकते हैं कर दो